कि नाक कुटम सब्यूलारा कि बीजेपी से अलग कॉंग्रेस और केसियार ने आपको दोखा देने का कोई मोका छोड़ा नहीं है जब कोई प्रस्टाचार का नाम लेता है परिवारवाद का नाम लेता है तुष्टी करण का नाम लेता है तो तुरंट आपको कौन दिखाई देता है भी आरेस दिखती है या तो कॉंग्रेस दिखती है या तो दोनों दिखते है कॉंग्रेस के विधायों के तो कोई गारंटी नहीं है क्योंकि ये कब बी आरेस में चले जाएं इसका कोई ठिकाना नहीं सारा विकाव माल बाजार में है इसलिए कोई भी तेलंगणा में कॉंग्रेस को वोट नहीं देगा क्योंकि लोग जानते हैं कॉंग्रेस को वोट देने का मतलब है कि के सी आर को दुबारा लाने का रास्ता खोल देना कॉंग्रेस को वोट यहने के सी आर की सरकार फिर से आने की संभावना और इसलिए अगर आप के सी आर नहीं चाहते हैं तो कॉंग्रेस को भी गलती जे वोट मत देना वरना वो पीज़ेद गुज जाएंगे सत्ता से बाहार करने के लिए एक ही तरीका है एक ही जड़ी बुट्टी है एक ही प्वा है कमल का बटन दबाना बीजेपी की जीट और बीजेपी का सी एम ना कुटुम सब्यूलारा परिवार के अहंकार में कैसे प्रतिभा का अपमान होता है ये खेत्र इसका बुक्त भोगी रहा है इस मिट्टी ने देश को पीवी नर्शिमा रावजी के रुपे एक प्रधान मंत्री दिये लेकिन कॉंग्रेस के शाही परिवार उनको पसंद नहीं आया और उनका कदम कदम पर अपमान किया यही नहीं राव साहब के नीधन के बाद भी सरेहाम कॉंग्रेस के शाही परिवार ने नर्शिमा रावजी का अपमान करने का एक भी मोका जाने नहीं दिया यह परिवार वादी सीर पर सरफ अपने ही बच्चों की सोचते हैं आपके बच्चों की उनको चिन्ता नहीं है इसलिए आपको बियारेस हो या फिर कॉंग्रेस यह आपके बच्चों का भविश्य बरबाद करने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ते इतलिए मैं कहता हूँ कॉंग्रेस केसियार उक्टे इत्दरी तो जागरत गा उड़न दे बीजेपी मात्र में तेलंग्यणा प्रतिष्टनों पेंचूत उन्दी अक्का चिल्ललारा अन्ना तम्मुल्लारा इरोजु रास्टम लो निलकोल कुन्नटवटी विशयालनु मीर चाला संक्षिप्तंगा आलो चिस्तु हुंडाली देश में नरेंदर मोधी जी की बीजेपी की सरकार है दस सालों से यह सरकार चल रही है अज देश की परिस्थिती यह है कि देश का किसान 27-27 रुपय एक दिन में बनाता है और एक उध्योगपती नरेंदर मोधी जी के दोस्त अडानी जी एक दिन में 1600 क्रोड रुपे कमाते हैं इरोजु इदेश रैतुलु इरास्ट रैतुलु संपाधिच नट्वंटी डब्बंता नरंदर मोरिगारी मित्रुडई नट्वंटी अदानिगारू रैतुलकंदा मिंच न कोटलाधि पैसलु अदानिगारू जंपाधिस्तुन्नारू आज देश की परिस्तिती ये है कि जितने भी देश की संपत्ती थी बड़े-बड़े बंदरगा, बड़े-बड़े हवाई अड़े, बड़े-बड़े कमपनियां जिन से जनता को रोजगार मिलता था, वो एक के बाद एक नरेंदर मोधी जी और उनकी सरकार ने बड़े- देश की परिस्तितियां ये है कि जब देश का किसान महीनों के लिए अंदोलन कर रहा था, बिगेर पानी के, बिगेर बिजली के, जब सेक्डो किशान सहीद हुए, तब नरेंदर मोधी जी अपने घर से बाहर ही नहीं आये उनकी बात सुनने के लिए पूरे देश भर में आज सरकारी कर्मचारियों की एक ही मांग है, हमें पुरानी पेंशन दो, इसके लिए भी केंदर सरकार कहती है, हमारे पास पैसे नहीं है, तो बेहनों और भाईयों अच्छी तरे से समझ लो, किसानों के लिए पैसे नहीं है, कर्मचारियों के लिए पैसे नहीं है, महिलाओं के लिए मदद करने के लिए पैसे नहीं है, नौजवानों के लिए रोजगार बनाने के लिए कुछ तमस्या कुछ योजना नहीं है, लेकिन बड़े-बड़े उद्योगपतियों के लोन माफ करने के लिए पैसे है, हवाई जहाज खरीदने के लिए पैसे है, नई संसत भवन बनाने के लिए हजारो करोड रुपे खर्चने के लिए पैसे है, बड़ी-बड़ी इमारतों के लिए G20 के लिए पैसे है, लेकिन इ आपल परजान को सम् एरोध टेंदर प्रपुत वंद अगरा पाइसाल लेव। मैल लापुरुति कुरिंदि पाइसाल लेव। इवकुल उद्धोगम कुरिंदि पाइसाल लेव। कानि वाल्लु विलासमांत बावनाल कट्टकोड़ानिकी डबुल उन्नाई वाल्ला दोस्तु लाइन अट्वंटि अधानि अमबानी योग का अपुलु तीर चड़ानिकी पाइसाल लेव। भाईयों और बैनों देश में जो केंद्र सरकार चल रही है सिर्फ अपने लिए सत्ता बनाने के लिए और अपने लिए इस ब्रश्टा चार करने के लिए और पैसे बटोरने के लिए है आज भाजपा देश नहीं दुनिया की सबसे अमीर पाटी है बीजेपी पाटी है